हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को ये बताने जा रही हूँ कि क्या होता है कि कभी-कभी pant, plazo या skirt के इलास्टिक बहुत ज़्यादा टाइट होता है और टाइट के कारण हम उसे पहन नहीं पाते। तो अगर इलास्टिक के ऊपर मशीन चलाया हुआ हो तो आप उसे कैसे लूज़ करोगे, वही इस वीडियो में मैं बताने जा रही हूँ। तो वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक ज़रूर करना। तो इसके लिए आप क्या करो कि ये जो सिलाई रहता है, जो इलास्टिक के ऊपर चलाया हुआ रहता है, इसे आप थोड़ी दूर तक खोल दो। लाइट कलर होने के कारण ये दिख नहीं पा रहा है, तो यहाँ पर देखिए ये वाला सिलाई आपको खोलना है। तो देखिए सिलाई को करीब मैं एक इंच तक खोल दी हूँ। तो सिलाई खोलने के बाद क्या करना है कि कपड़े के बैक साइड में जो ऊपर वाला कपड़ा होता है उसे काट लीजिए इस तरह से। ध्यान दें इधर का कपड़ा जो राइट साइड वाले कपड़े को आपको टच नहीं करना है, नहीं तो वो देखने में अच्छा नहीं लगेगा। बैक साइड वाले कपड़े को इस तरह से काट लीजिए। तो देखिए नीचे के इलास्टिक दिखने लगा थोड़ा थोड़ा। तो कपड़ा काटने के बाद अब इलास्टिक को इस तरह से काट दीजिए। तो देखिए इस तरह से काटने से आपका इलास्टिक थोड़ा लूज हो जाएगा। तो अगर आपका इलास्टिक बहुत ज़्यादा टाइट हो तो एक दो जगह से और इस तरह से काट सकते हैं। जैसे देखिए मैं यहाँ से भी काटी हूँ। तो देखिए हमारा इलास्टिक किस तरह से थोड़ा ढीला हो गया। तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। और चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।